नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV और मैं हूं आपके साथ निशु गुप्ता। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by P V Y Astra Dreams Construction Private Limited. एक चारी में आवासीय जमीन एक लाख रुपए प्रति कट्ठा।
bhagalpur में रंगदारी वसूलने पहुंचा अपराधी चढ़ा ग्रामीणों के हत्थे, जमकर हुई धुनाई, पुलिस ने किया गिरफ्तार। गांधी विचार विभाग में तीन दिवसीय बयालीसवां वार्षिक अधिवेशन का हुआ शुभारंभ, देश भर के गांधीवादी विचारकों ने की शिरकत। विक्रमशिला सेतु पर जाम से निजात दिलाने के लिए एस एस पी ने की पहल, जानवी चौक पर टी ओ पी का किया उद्घाटन। naugachiya के कलवलिया धार से युवक का शव हुआ बरामद, परिजनों ने दोस्तों पर लगाया हत्या का आरोप। और सूबे के पी एच ई डी मंत्री विनोद नारायण झा ने सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की दी जानकारी। और अब खबरें विस्तार से। मौजाहिदपुर थाना क्षेत्र के हुसैनाबाद ठाकुरबाड़ी के समीप सोमवार को रंगदारी मांगने पहुंचे एक बदमाश को स्थानीय लोगों ने धर दबोचा, जिसके बाद पकड़े गए बदमाश की लोगों ने जमकर धुनाई कर दी और उसे पुलिस के हवाले कर दिया। दरअसल पन्ना मिल रोड निवासी बदमाश महताब ने जमीन पर घर बनाने के एवज में रितेश कुमार से रंगदारी देने की मांग कर रहा था। सोमवार को अपराधी ने रितेश के ऊपर रिवॉल्वर तान दिया। इसी दौरान रितेश द्वारा शोर मचाए जाने पर स्थानीय लोग मौके पर जुट गए और बदमाश को खदेड़ कर पकड़ लिया। बदमाश के पास से स्थानीय लोगों ने एक पिस्टल और गोली बरामद किया है। फिलहाल पुलिस आरोपी महताब से पूछताछ में जुट गई है। तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के पी जी गांधी विचार विभाग में सोमवार को बयालीसवां वार्षिक अधिवेशन का शुभारंभ हुआ। कार्यक्रम का उद्घाटन बिहार सरकार के पी एच ई डी मंत्री विनोद नारायण झा, कुलपति प्रोफेसर अवध किशोर राय, बी एन मंडल विश्वविद्यालय के प्रति कुलपति प्रोफेसर फारूक अली, नगर विधायक अजित शर्मा ने दीप जलाकर किया। उसके बाद मौजूद अतिथियों को अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत विश्वविद्यालय के कुलगीत से हुई। वहीं सितार की धुन पर बापू के प्रिय भजन को सुनाया गया। तीन दिवसीय अधिवेशन में देश भर के गांधीवादी विचारक, शिक्षक और शोधार्थी छात्रों ने हिस्सा लिया। अधिवेशन को संबोधित करते हुए मंत्री ने गांधी जी के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा की। आयोजन सचिव डॉक्टर विजय कुमार ने बताया कि अधिवेशन का विषय गांधी ऑफ वीमेन रखा गया है, जिसमें देश भर के गांधीवादी विचारक अपनी बात रखेंगे।
bhagalpur विश्वविद्यालय को धन्यवाद देता हूं। गांधी आज भी प्रासंगिक है, या एक शब्द में कहें गांधी आज सबसे अधिक प्रासंगिक है। जब दुनिया में हिंसा का दौर चल रहा है, तरह तरह के आतंकवाद अपने चरम पर है, गांधी जी की ही विचार देश दुनिया के लिए सुख और समृद्धि का रास्ता है।
राजनीतिक विज्ञान की अध्यक्ष और पूर्व कुलपति चंद्रकला पाटिया जी संबोधित करेंगी।
ये जो सम्मेलन है इसमें एक तरफ अकादमिक जगत के लोग हैं तो दूसरी तरफ सक्रिय कर्मी भी हैं। कई सामाजिक संस्थाओं के प्रतिनिधि भी आए हैं। अभी तक तीन सौ से ज़्यादा लोग जुटे हैं।
ये गांधी विचार विभाग से में बयालीस यूनिवर्सिटी के लोग मतलब यहाँ आए हैं, जिसमें कि बाईस वी सी आए हैं। उसके बाद ये बयालीसवां अधिवेशन है bhagalpur में और इंडिया के हर जगह के लोग, हरियाणा हो, पंजाब हो, गुजरात हो, बिहार हो, हर जगह के लोग आए हैं।
naugachiya पुलिस जिला में बढ़ते अपराध एवं विक्रमशिला सेतु पर प्रतिदिन लगने वाले जाम से निजात दिलाने के लिए जानवी चौक पर टी ओ पी बनाया गया है। सोमवार को एस एस पी आशीष भारती ने टी ओ पी का फीता काटकर उद्घाटन किया। इस दौरान S D P O Pravendra Bharti, traffic D S P Ratan Kishore Jha मौजूद थे। एस एस पी ने कहा कि टी ओ पी पर पुलिस जवानों की तैनाती कर दी गई है, जिससे जाम की स्थिति उत्पन्न होने पर पुलिसकर्मी तुरंत रास्ता क्लियर कराएंगे। साथ ही अपराध पर भी अंकुश लगेगा।
विक्रमशिला सेतु के नवगछिया साइड पे आज जानवी चौक टी ओ पी का कार्य प्रारंभ किया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य है कि ट्रैफिक जाम की जो समस्या विक्रमशिला सेतु तथा उसके आसपास नवगछिया चौक तक जो लगती है उसको ट्रैफिक का संधारण करना है, जाम नहीं लगे ये सुनिश्चित करना है और साथ में ये पर, परबत्ता थाना के अधीन कार्य करेगा और तो जो इस रोड के आसपास आपराधिक घटनाओं में भी इससे लगाम लगेगा क्योंकि पुलिस का प्रेजेंस बढ़ा बढ़े, बढ़ेगा और साथ में गश्ती भी बढ़ेगी। तो इस प्रकार से यहाँ पे काफ़ी दिनों से यह महसूस किया जा रहा था कि bhagalpur के तरफ एक टी ओ पी है ट्रैफिक संधारण के लिए, लेकिन नवगछिया के तरफ नहीं है। तो इससे काफ़ी उस पर लगाम लगेगा, खास करके जो वाहन चालक ओवरटेक करते हैं या फिर जब गाड़ी खराब हो जाती है जिस कारण से जाम लगता है, तो वो सब पे त्वरित कार्रवाई की जाएगी।
naugachiya के रंगरा थाना क्षेत्र कलबलिया धार से पुलिस ने एक युवक का शव बरामद किया है। मृतक की पहचान रंगरा निवासी मदन दास के पच्चीस वर्षीय पुत्र भूटन मंडल के रूप में हुई है। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची रंगरा पुलिस ने सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृतक के परिजनों ने युवक के दोस्तों पर ही हत्या करने का आरोप लगाया है। परिजनों ने बताया कि शनिवार को शराब पार्टी के बहाने दोस्तों ने बुलाया और उसकी हत्या कर कलबलिया धार में फेंक दिया। थानाध्यक्ष आर के सिंह ने कहा कि हत्या के कारणों का स्पष्ट पता नहीं चल पाया है। उन्होंने कहा कि जल्द ही घटना का खुलासा कर दिया जाएगा। फिलहाल पुलिस घटना के हर एक बिंदु पर जांच कर रही है। बिहार के लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण मंत्री विनोद नारायण झा ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जिले में चलाई जा रही योजनाओं की जानकारी ली। मंत्री ने कहा कि आर्सेनिक और फ्लोराइड प्रभावित गांव में लोगों को शुद्ध पानी मिले, इसके लिए सरकार द्वारा कार्य किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिस एजेंसी को काम मिला था उसके द्वारा काम नहीं किया गया है, जिसके एवज में एजेंसी पर कार्रवाई की जा रही है। उन्होंने कहा कि जल जीवन हरियाली योजना की समीक्षा की गई और संबंधित अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिया गया है। इस मौके पर मीडिया प्रभारी रोशन सिंह मौजूद थे।
इस जिले में विभाग का जो काम है वो सत्रह सौ चौहत्तर वार्ड में है। शेष वार्ड ग्राम पंचायत के जिम्मे है। तीन हजार एक सौ बीस वार्ड में से सत्रह सौ चौहत्तर वार्ड पी एच ई डी विभाग के जिम्मे है। इसमें सभी में काम प्रारंभ हो गया है। कोई ऐसा वार्ड बाकी नहीं है जहां निविदा का काम बाकी हो, बस केवल वो स्तर में अंतिम चरण में है। इसलिए bhagalpur का काम अपने ढंग से चल रहा है। और वो जो एम वी एस है kahalgaon फिर पैंतीवा, उसमें मैं आज जाऊंगा। वो एक बहुत बड़ी योजना है। इसमें अंठावन हजार परिवार को हर घर नल से जल देने का है, वो भी अंतिम चरण में है। उसको हम देखेंगे और जल्द से जल्द पूरा होगा। ये मुख्य काम। इसके अतिरिक्त हम इस जांच प्रक्रिया को निरंतर चलाए रखना चाहते हैं। पानी की शुद्धता पर किसी तरह की कोताही न बरती जाए, इसके लिए ये ये प्रक्रिया निरंतर चलती रहे। इसलिए हमारा प्रयोगशाला जो bhagalpur में कार्यरत है वो काम कर रहा है और उसको एक टारगेट दिया गया है कि वो तीन सौ सोर्स का प्रति माह पानी इकट्ठा करे। मैं आज जो कल मेरी समीक्षा हुई, मेरी चिंता बढ़ी है, दिसंबर तक वो तैयार नहीं है, लेकिन फिर भी हम चाहेंगे कि इकतीस मार्च से पहले हो। हमारा जो रफ्तार था पहले, उस हिसाब से हम दिसंबर में ख़त्म होना चाहते थे। मैं इसकी जांच करूंगा और अपनी चिंता, मेरी गंभीर चिंता है, उसको मैं व्यक्त करूंगा कि क्यों विलंब हुआ।
naugachiya के प्रभारी एस पी सह bhagalpur एस एस पी आशीष भारती के निर्देश पर एस डी पी ओ प्रवेंद्र भारती के नेतृत्व में naugachiya पुलिस ने कोसी नदी में नाव के सहारे ताबड़तोड़ छापेमारी की। इस दौरान पुलिस ने गरैया के समीप कुख्यात अपराधी शबनम यादव गिरोह के बारह शातिर सदस्यों को नदी से मछली मारते दबोच लिया। वहीं पुलिस आने की सूचना मिलते ही गिरोह का सरगना नारायणपुर निवासी शबनम यादव, देवा झा और मधेपुरा का कुख्यात अपराधी अशोक ठाकुर भागने में सफल हो गया। पुलिस ने पकड़े गए आरोपियों के पास से नाव, मोबाइल और महाजाल को जब्त कर लिया है। वहीं पुलिसिया कार्रवाई से जलकर माफियाओं में खलबली मच गई है। छापेमारी टीम में काफी संख्या में पुलिस बल मौजूद थे। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते ब्रेक के बाद आप देखते रहिए SILK TV. हर साल की तरह इस साल भी सर्दियों के आते ही तिब्बतन पोटाला मार्केट bhagalpur के तिलका मांझी कटहलबाड़ी नियर आदित्य विजन bhagalpur में खुल चुका है। यहाँ हर तरह के गर्म कपड़े, जैकेट, स्वेटर, साल, कंबल, टोपी, मफलर उचित कीमत पर उपलब्ध है। महिला, पुरुष एवं बच्चे के लिए बेहतरीन क्वालिटी एवं एक से एक डिजाइन में गर्म कपड़ों की रेंज उपलब्ध है। तो देर किस बात की, आज ही चले आइए तिब्बतन पोटाला market, Tilka Manjhi, Kathalbari near Aditya vision Bhagalpur.
अगर शहरों में रहने की तमन्ना हो तो क्यों ना एक घर अपना हो। अगर पीवीवाई आस्था ड्रीम्स आपका अपना हो तो क्यों बाजारे महफिल में भटकना हो। P V Y Aastha dreams construction private limited लेकर आया है एक लाख रुपए प्रति कट्ठा में आकर्षक स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस प्रोजेक्ट में पहले पोजीशन पाएं, फिर रजिस्ट्री कराएं। तीस फीट चौड़ी सड़क, नाली, चौबीस घंटे बिजली, पार्किंग, जिम, हॉस्पिटल एवं अन्य कई सुविधाओं के साथ वास्तु को ध्यान में रखकर बनाया गया मंदिर और चिल्ड्रन पार्क भी। P V Y Aastha dreams construction private limited मासिक किस्त मात्र दस हजार पर उपलब्ध, तो अभी बुकिंग कराएं मात्र इक्यावन हजार रुपये में। आवासीय जमीन मात्र एक लाख रुपए प्रति कट्ठा, तो जल्दी फोन उठाएं और संपर्क करें seven zero seven zero nine zero nine eight nine four, eight two one zero nine seven five seven six three, seven five four two nine three one five two four, six two double zero one zero double two nine seven. Balua Tola, Karela, Nathnagar, Bhagalpur.
Break के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं SILK TV. आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। झारखंड पुलिस द्वारा बॉर्डर पार कर sanhola थाना क्षेत्र के गांव में घुसकर ट्रैक्टर एवं हाईवा से अवैध वसूली करना झारखंड पुलिस का रवैया बन चुका था। रविवार को झारखंड के बसंत राय थाना पुलिस ने महियामा गांव में घुसकर बालू रदे ट्रैक्टर चालकों के साथ मारपीट कर ट्रैक्टर को जब्त कर लिया। इसके पूर्व भी बसंत राय पुलिस ने हाईवा और ट्रैक्टर को जब्त किया था। झारखंड पुलिस की कार्रवाई के विरोध में ग्रामीणों ने पुलिस को बंधक बना लिया, जिसके बाद सभी ग्रामीणों ने पकड़कर झारखंड पुलिस को sanhola पुलिस के हवाले कर दिया। sanhola पुलिस ने बसंत राय थाना पुलिस का बोलेरो जब्त कर जांच में जुट गई है। साथ ही पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।
आज झारखंड पुलिस जो है, गोड्डा जिला की पुलिस हमारे sanhola थाना जो बिहार में पड़ता है, हमारे निर्वाचन क्षेत्र में आकर के भुरिया गांव में जो ड्राइवर लोग सड़क के किनारे ट्रैक्टर लगा के खड़ा था, उसको बेरहमी से पिटाई कर दिया बिना कारण बताए। अगर कोई घाट में, बालू घाट में अगर कोई चोरी करता है, उसको झारखंड के सीमा में पकड़ ले, गिरफ्तार कर ले, इसे हमें कोई अफसोस नहीं है। लेकिन हमारे सीमा में क्षेत्र में घुस के, बिहार में घुस करके जो भी नौजवान मिला, ड्राइवर के अलावा भी उसको पीट दिया, कारण कुछ बताए। झारखंड पुलिस महानिदेशक ऐसा कोई परमिशन नहीं दिया होगा, ये हमें विश्वास है। ये बिल्कुल कानून का उल्लंघन किया है, इसका हम विरोध करते हैं।
राज्य स्तरीय तरंग प्रतियोगिता को लेकर सोमवार को टी एन बी कॉलेज में नृत्य एवं नाट्य कला प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस दौरान छात्र छात्राओं ने एक से बढ़कर एक प्रस्तुति दी, जिसका मौजूद लोगों ने भरपूर आनंद उठाया। प्रोफेसर डी एन राय ने कहा कि प्रतियोगिता का उद्देश्य तरंग के माध्यम से विश्वविद्यालय के लिए एक मजबूत विंग बने, जो विश्वविद्यालय का प्रतिनिधित्व करे। इस मौके पर प्रोफेसर एवं छात्र छात्राएं मौजूद थे।
यह तरंग प्रतियोगिता इंटर कॉलेज है और तरंग प्रतियोगिता का उद्देश्य यही है कि विश्वविद्यालय की एक मजबूत टीम बने जो तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय को रिप्रेजेंट करेगा। टी एन बी कॉलेज को जो आज का वेन्यू दिया गया है, हम आशा करते हैं कि अच्छे से अच्छे छात्र इसमें चुनकर आएंगे और हमारे विश्वविद्यालय का नाम रोशन करेंगे।
सूबे के भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री रामनारायण मंडल ने सोमवार को Banka में बनने वाले भाजपा कार्यालय की नींव रखी। उन्होंने कहा कि अठहत्तर लाख की लागत से भवन का निर्माण किया जाएगा, जिसका निर्माण गोरखपुर की कंपनी करेगी। उन्होंने कहा कि कार्यालय नहीं होने के कारण जिले के कार्यकर्ताओं को बैठक करने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। इस मौके पर भाजपा नेता डॉक्टर मृणाल शेखर, मनोज यादव, उज्जवल झा सहित भाजपा के कई कार्यकर्ता मौजूद थे।
का निर्माण होगा और एक सुसज्जित सुसज्जित और एक बढ़िया कार्यालय के रूप में पूरा जिला यहाँ से चलेगा, अच्छा से कार्यालय चलेगा।
पुलिस जिला naugachiya के चापर दियारा गांव में ट्रैक्टर चालक की गोली मारकर एवं धारदार हथियार से गला रेतकर निर्मम तरीके से हत्या करने का मामला सामने आया है। घटना कटिहार के सीमावर्ती क्षेत्र कुर्सेला की है। मृतक की पहचान चापर गांव निवासी मानिक लाल दास का पुत्र बबलू मंडल के रूप में हुई है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि मृतक ट्रैक्टर चालक ट्रैक्टर से ही अपना जीवन यापन करता था। रविवार की रात फोन आने पर वह घर से बाहर निकला, लेकिन वापस लौटकर घर नहीं आया। सुबह गाँव के ही खेत से उसका शव बरामद हुआ। घटना की सूचना मिलते ही रंगरा और कुर्सैला पुलिस मौके पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए कटिहार भेज दिया। हालांकि पुलिस प्रेम प्रसंग को लेकर हत्या की बात कह रही है। फिलहाल अनुसंधान के बाद ही हत्या का कारण स्पष्ट हो पाएगा।
एक एक लाख टका देने छै, एक कट्ठा जगह देने छै रस्ता बस्तामे, महीन विवाद चलै छै।
केकरा से?
ओकरे से।
के नाम की के?
घंटू।
घंटू से। अच्छा।
जगहो नहि देलकै, अथी की कहै छै, रस्तो नहि देलकै, जगहो नहि, मारियो देलकै बबलू।
गला जो है ना पूरा काट दिया गया है, पीठ में एक गोली का गोली लगा हुआ है, छेद है।
आप अपना
New Horizon College of Education के छात्र शैक्षणिक परिभ्रमण पर गैंगटॉक रवाना हुए। इस दौरान छात्रों के दल ने गैंगटॉक के Rumatek, Montessori, Tashi Point, Banjhakri Fall एवं प्राकृतिक स्थलों का भ्रमण किया। वहीं छात्र पर्यटक स्थलों के मनोरम दृश्य को देखकर काफी उत्साहित दिखे। टूर में कॉलेज के शिक्षक स्वाति प्रिया, उज्जवल रंजन, रहमत आलम, प्रिया भारती, सज्जाद हैदर सहित काफी संख्या में छात्र मौजूद थे। वहीं टूर से वापस लौटने पर कॉलेज की सचिव डॉक्टर समीना रहवरी, निदेशक अकरम नाजमी एवं उपप्राचार्य सफीउल आलम ने शुभकामनाएं दी। बिहार राज्य दफादार चौकीदार पंचायत के द्वारा सोमवार को Banka जिला मुख्यालय में जिले भर के चौकीदारों ने एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। कार्यक्रम का नेतृत्व डॉक्टर संत सिंह ने किया। इस दौरान चौकीदारों ने नई नियमावली का विरोध किया। डॉक्टर संत सिंह ने कहा कि दफादार चौकीदार अपने विभिन्न मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इस मौके पर जिला अध्यक्ष दिनेश पासवान, महेश्वर पासवान समेत काफी संख्या में चौकीदार मौजूद थे।
से आज तीन मांग को लेकर के हम लोग प्रदर्शन कर रहे हैं।
क्या क्या मांगे हैं?
ये सबसे है कि बिहार चौकीदार संवर्ग नियमावली दो हज़ार उन्नीस को की कंडिका आठ और नौ को रद्द किया जाए। ये डेढ़ सौ वर्षों बाद चौकीदार दफ्तर को जिलाधिकारी के यहाँ से हटाकर पुलिस अधीक्षक के यहाँ कर दिया गया है। इसका हम लोग पुरजोर विरोध कर रहे हैं। हम लोगों की मानना है कि जब हम पुलिस के अधीन नहीं थे तब भी हमारा शोषण होता था, आज पुलिस के अधीन कर ये कर दिए गए तो हम लोग पूरी तरह से गुलाम बन गए।
अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के फैसले की खुशी में sanhola प्रखंड के खजोरिया पंचायत में हरि नाम संकीर्तन का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का नेतृत्व पंचायत के मुखिया सुभाष चंद्र भगत ने किया। इस दौरान पूरा गांव हरे राम हरे कृष्ण की धुन से गुंजायमान हो रहा है। मुखिया ने कहा कि मंदिर निर्माण की खुशी में ग्रामवासियों के सहयोग से संकीर्तन का आयोजन किया गया है। चलते चलते फिर से एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by P V Y Aastha Dreams Construction Private Limited. एक चारी में आवासीय जमीन एक लाख रुपए प्रति कट्ठा।
bhagalpur में रंगदारी वसूलने पहुंचा अपराधी चढ़ा ग्रामीणों के हत्थे, जमकर हुई धुनाई, पुलिस ने किया गिरफ्तार। गांधी विचार विभाग में तीन दिवसीय बयालीसवां वार्षिक अधिवेशन का हुआ शुभारंभ, देश भर के गांधीवादी विचारकों ने की शिरकत। विक्रमशिला सेतु पर जाम से निजात दिलाने के लिए एस एस पी ने की पहल, जानवी चौक पर टी ओ पी का किया उद्घाटन। naugachiya के कलवलिया धार से युवक का शव हुआ बरामद, परिजनों ने दोस्तों पर लगाया हत्या का आरोप। और सूबे के पी एच ई डी मंत्री विनोद नारायण झा ने सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की दी जानकारी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।